दोस्तो वेब सीरीज तांडव की कॉंट्रोवर्सी ने एक नया रूप ले लिया है जी हाँ इनके निर्माताओं और सेपली खान इत्यादी के जेल जाने का रास्ता लगबग साफ होना सुर हो गया है जगे जगे पर इनके खिलाप है पाया दर्ज होना सुर हो गई है और तमाम अपडेट देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए साथ ही दोस्तो यदि आप भी तांडव को जल्दी से जल्दी बैन करवाने की मांग करते हैं तो कमेंट बोक्स में बाई कोड तांडव जरू लिखीगा जया दोस्तो बड़ी खबर आ रही है कि अलिए बास चपर द्वारा निर्देशीत और अमेजन प्राइम पर परसारित वेब सीरीज तांडव का विवाद खातम होने का नाम नहीं लेरा अब खबर है कि मुंबई के गाट को पर प्लीस इस्टेशन में धारा 153A, 295A और 5052 के तहत तांडव की निर्माताओं और आर्मी भावनाय आहत करने का आरोप लगा है और मेकर्स के माफी मांगने की बाद भी विवाद सांत नहीं हो रहा है बता दे कि 6 सेरों में इस सीरीज की खिलाप अपायार दर्ज होने की बाद अब यूपी पुलीस मेकर्स से पूस्ताज के लिए मुंबई भी पहुंच आपको बता दे कि तांडव सीरीज में सेहपली खान के लवा जिसान अयूब, सुनील ग्रोवर, तिमानसु धूलिया जैसे बड़े सीतारे भी नजर आये थी हलांकि सीरीज में जिस सीन पर विवाद हुआ है वो यह है कि पहले ही एपिसोड में जिसान भगवान सीव बन का स्टेज पर कुछ बयान बाजी कर रहे हैं, जिसमें उन्होंने कुछ अब सब्दों का इस्तमाल किया है, इसके चलते इस सीरीज पर भगवान सीव और नारद मुनी की अपमान का भी आरोप लगा है, हलांकि 15 जनुरी को रिलीज हुई अमेजन प्राइम वीडियो पर पर सा इसको लेकर बढ़ते हुई विवाद को देखते हुए इसकी टीम ने एक अधिकारिक बयान बीजारी किया है, जिसमें कहा है कि उसका किसी की भावनाओं को आहत करने का कोई इरादा नहीं था, इस बयान में कहा गया है कि हम देश वास्चु की भावनाओं का बहुत समान कर और हमारी किसी व्यक्ति, जाती, समुदाई और धार्मिक भावनाओं या धार्मिक आस्ताओं को आहत करने या किसी संस्तार राजनीतिक दल व्यक्ति को अपमानित करने का कोई इरादा नहीं था, तो दोस्तों हम सोच सकते हैं कि आखिर जब इनका इरादा नहीं था तो ऐस किसी सीरीज बनाई ही क्यों क्या पहले इनके मन में ये खयाल नहीं आया था किसे किसी की भावना जुड़ी है और इससे अपमान हो सकता है आप कमेंट बोक्स में जरूर बतेए और जुड़े रही हमारे साथ धनिवाद